नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अभय परताब और आप देख रहे हैं AP Drying 2.0 तो दोस्तों आज हम आपको बहुत ही आसानी से 4 नंबर की हल्प से पिकाउक का चेत्र बनाना सिखाएंगे जी यहां दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना 4 नंबर की हल्प से बस आप वीडियो को सुरू से लाश तक देखते रहेगा क्योंकि वीडियो बहुत इंटरस्टिंग होने वाला है यहां पर आप इस तरह एक 4 नंबर लेख देंगे 4 नंबर लेखने के बाद दिखेगा दियान से इसको आप ऐसे उपर की तरफ बढ़ा दीजेगा थोड़ा सा हम लंबा बढ़ाएंगे यहां तक बढ़ाएंगे फिर इसको हम नीचे की तरफ ऐसे जुकाएंगे इधार एक छोटा सा हाफ सरकल बनाती हुए बना दीजेगा इस तरह यह वाला सीरा आपको डबल करना होगा यहां तक डबल करिएगा ऊपर के साइड में दोस्तों छोटे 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 लाइन ड्रॉय करके छोटे छोटे आप ऐसे पॉइंट्स लगा देंगे और अगर आपने भी तक मारकर पेपर पेंसिल नहीं उठाया तो जल्दी से उठा यह दोस्तों और हमारे साथ ही बनाना शुरू कर दीजिए दिखिएगा यहां से आपको इधर ऐसे मिलाना होगा यह वाला सीरा इधर सलका सब बाहर के साइड में करते ही इधर ले जाएंगे और यहां पर लाकर ऐसे मिला देंगे ध्यान से दिखिएगा इधर आप पहले इसका चोच बना दीजिए वी लेटर लिखिएगा यहां से एक लाइन चोटा सा पॉइंट बना देंगे अब दोस्तों जश नीचे के साइड में एक वी लेटर लिखना ऐसे आपको इधर भी ऐसे करना होगा नीचे की तरफ डबल लाइन ड्रो करेंगे दिखिएगा तोड़ा साओर बढ़ा दीजिए यहां से इसका लेग बनाईए और यह वाले सिरे से आप इधर ऐसे करिएगा आगे के साइड में बढ़ा देंगे इधर भी डबल करेंगे यह हो गया एक लेग इधर और यहां से इस लाइन की हल्प से आपको इस मोर का बहुत ही खुपसूरा सा पंक बनाना होगा इधर से बनाएंगे बड़ा सा बनाईएगा नास्ता हुग लगेगा और यहां पर आप हमें लाश्ट में कमेंट करके ज़रूर बताईएगा तो चलिए दोस्तों इसको हम बना लेते हैं और आसानी से कलर भी करना सीख लेते हैं दोस्तों आप हमें आप हमें लेते हैं कर दो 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 कि और भाख।